तो दोस्तों आ गए हम अपने वीडियो पे और ये है हमारे पास एक सीलिंग फ़ैन का स्टेटर। तो इसमें हमें ये देखना है कि बाइंडिंग करते समय हम इसमें टर्न कितना रखेंगे। तो इसका तो सबसे अच्छा तरीका है कि जब जला हुआ कॉयल आता है आपके पास तो उसे काट करके गिन लीजिए। तो अगर नहीं भी गिनते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, हम आपको इसका टर्न बताते हैं। तो देखिए इसका जो स्टैम्पिंग साइज़ है, ये कोर साइज़ वो है 10 mm। ये 10 mm इसकी मोटाई है। और इसमें जो है ये अंदर वाले जो कॉयल है, ये वाला, ये जो पूरी कॉयल अंदर दिख रही है, फर्स्ट वाइंडिंग यही होती है, तो इसको हम बोलते हैं स्टार्टिंग कॉयल। और इसके बाद का ये जो कॉयल दिख रहा है तो ये है हमारा रनिंग कॉयल, ठीक है। तो स्टार्टिंग में हमें कितना टर्न रखना है और रनिंग में हमें कितना टर्न रखना है, तो आज की वीडियो में इसी पर हम चर्चा करेंगे। तो इसका जो स्लॉट है, सबसे पहले हम इसका स्लॉट गिनेंगे, इसमें स्लॉट कितना है। तो स्लॉट का मतलब होता है ये कॉयल, तो ये 14 कॉयल है, ठीक है। ये टोटल 14 है, 14 ऊपर भी है रनिंग का और 14 अंदर भी है स्टार्टिंग का। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखना है पहले। और इसके बाद में हम स्टैम्पिंग साइज इसका माप लेंगे। तो ये स्टैम्पिंग साइज है इसका, स्टेटर का साइज 10 mm। और इसमें जो हम टर्न देंगे वो देंगे स्टार्टिंग कॉयल का, ये स्टार्टिंग कॉयल है तो इसका टर्न हम देंगे 380 टर्न, क्योंकि स्टेटर हमारा पतला है और इसमें टर्न अगर कम देंगे तो हमारी फ़ैन जो है वो गर्म हो गई। तो 380 टर्न हम स्टार्टिंग कॉयल के लिए देंगे और रनिंग कॉयल में जो हम टर्न देंगे वो देंगे 390 टर्न। तो ये हमारा रनिंग कॉयल हो गया, इसमें जो टर्न है हमारा 390 टर्न। और जो मोटा स्टेटर होता है तो उसके लिए दूसरा वीडियो हम बनाएंगे, जब आएगा स्टेटर हमारे पास आएगा तो हम बना देंगे। तो एक के बाद एक हम आपको इसका टर्न बताते चलेंगे। तो ये 14 स्लॉट है, फिर से याद कर लीजिए, 14 slot, stator size 10 mm, turn होगा स्टार्टिंग का 380 टर्न और रनिंग का जो टर्न होगा वो होगा 390 टर्न। और वायर गेज जो हम इसमें यूज करेंगे वो करेंगे 36 नंबर। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।